दोस्तों अगर आपका चैनल अभी तक मोनिटाईज नहीं हुआ है तो आज आपको बता दू कि यूटूब ने एक नया अपडेट जारी कर दिया अब आपको एक टिक और अप्रूब कराना होगा यूटूब से उसके बाद आपका चैनल मोनिटाईज होगा और two step verification क्या होता है क्यों किया है ये भी मैं आपको एक एक चीजे डीटेल में बता रहा हूँ अपने computer screen पर आप इस वीडियो को last तक देख ले और आपको ये भी बता दूँगा two step verification कैसे करना होता है और इसे क्यों किया गया है कि जरूरी किया गया है नहीं तो आपका चैनल मोनिटाईज नहीं होगा आईए computer screen पर यहां पर दिखाता हूँ तो आपको कुछ इसी तरीके से इंटरफेस दिखेगा आपके चैनल पर right और अगर आपके चैनल पर in case two step verification है तो आपको बताता हूँ क्या करना चाहिए और क्यों किया गया है तो सबसे पहले two step verification करने के लिए आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा आपके चैनल का और जब आप open कर लेते हो उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा two step verification के लिए यहाँ पर आपको आना होगा two step verification के लिए इस पर click करना होगा इसके बाद यहाँ पर get started पर click करने के बाद यहाँ पर आपको password डाल देना है जो password आपके चैनल का हो तो आपके चैनल का ज original genuine वाला डालना है जो आपका password है और जैसे ही आप twist verification के लिए click कर दोगे वैसे ही आपका twist verification यहाँ पर allow हो जाएगा अब मेरा कह रहा है कि आपका phone है vivo v20 और continue करना है या कोई और phone है तो नहीं मेरे पास यही phone है मेरे phone में चलता है तो vivo v20 continue पर click कर देंगे और यह आ गया mobile नंबर इसी mobile नंबर पर मुझे एक text message चाहिए और text message के लिए मैं यहाँ पर उन mobile नंबर डाल कर send कर दूंगा और जैसे ही send करूंगा मेरे पास एक code आएगा जो कि अभी इसी mobile पर आएगा जिस mobile से मैं सूट कर रहा हूं यहाँ पर code आ गया है यहां पर मैं डाल देता हूँ कोड्य मैने डाल दिया है और code डालने के बाद यहाँ पर जैसे मैने code डाला यहाँ पर लिखकर आ गया है कि आपका toista verification हो चुका है turn on कर सकते हैं बाब तो अब मैं अपना toista verification कलूंगा turn on और यहां पर मेरा two step verification हो चुका है और verify लिखकर आ गया है दोस्तो और अब मैं turn off ही रखूंगा two step verification को तो two step verification आपको पता चल गया किस तरीके से करना है अगर off कर दोगे तो इस तरीके से होगा अब बता देता हूँ two step verification अगर यह सब link नहीं डालनी है तो कैसे निकालना है आपको two step verification के लिए यहां पर आपको किलिक करना है अपने channel के logo पर उसके बाद manage your google account पर किलिक करना है manage your google account पर जैसे किलिक करोगे इस तरीके से interface open होगा यहां पर security वाले option पर जाओगे security वाले option पर जाने के बाद यहां पर two step verification on कर लेना है अभी जैसे मैंने आपके सामने on कर दिया है और आपको बता दू two step verification इसलिए किया गया है YouTube की तरफ से क्योंकि आपका channel secure रहे आपको कोई problem ना हो और channel hack बहुत जादा हो रहे थे इसलिए यह जरूरी किया गया है कि अब आपके channel को जभी monetize करेंगे जब आपके channel पर 4.000 गंटे का watch time, 1000 subscriber और प्लस आपके channel पर कोई community guideline strike ना हो और चौती चीज आपके channel पर two step verification हो गया हो यह चीजें जो आई हैं वो दोस्तों यहाँ पर अभी मैं देख रहा था YouTube के partner program की website है यहाँ पर सारी detail आती रहती है तो यहाँ पर लिखा है कुछ जानकारी जरूरी जानकारी इन में से कुछ जानकारी यह थी कि YouTube partner program के लिए आपके channel पर checklist होना चाहिए सबसे पहले कि आप इनकी दिशा निर्देसों का पालंग कर रहे हो community guideline ना हो दूसरा कि दो चड़नों में आपका खाता पुष्टी हो मतलब कि two step verification हो तीसरा आपके channel पर 1000 subscriber हो 4 यार घंटे का watch time हो चौता आपने YouTube partner program की सभी सर्दों को मंजूर कर लिया इससे benefit होगा कि आपका channel भी secure रहेगा और आप काम भी अच्छे से कर पाएंगे I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई है तो like करना और channel पर पहली बार आए हो तो subscribe करके bell icon जरूर प्रेस करना वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद